नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और इग्नू की तरफ से आज एक नया नोटिस जारी किया गया इग्नू की फ़ी रिफंड पॉलिसी के ऊपर इग्नू की तरफ से जानकारी दी गई है, जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि फ़ी रिफंड पॉलिसी में क्या-क्या इस बार लिखा हुआ है। तो आप इसे देख सकते हैं, ये नोटिस 16 फरवरी 2023 को रिलीज किया गया है, इशू किया गया है, लेकिन इग्नू की वेबसाइट पर आज 17 फरवरी को ये जारी किया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। बताया गया है किस तरीके से यहाँ पर जो मॉडिफाइड पॉलिसी है उसके बारे में बताया गया है। सबसे पहले लिखा हुआ है डबल मल्टीपल पेमेंट अगर कोई स्टूडेंट कर सक-, कर देता है, यानी कि आप एक प्रोग्राम में एडमिशन करवा रहे हैं या री रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं, गलती से क्या हो गया, एक बार आपने पेमेंट के लिए किया, लिंक का ट्रांजैक्शन फेल्ड आ गया, आपने दूसरी बार किया, दूसरी बार में सक्सेस हो गया, ठीक, लेकिन बाद में आपको पता चलता है कि बैंक से तो आपके दोनों बार में ही पैसे कट गए। तो उस केस में आपको क्या होगा कि एक प्रोग्राम की जो फीस है, यानी कि एक बार की फीस रिटेन की जाएगी इग्नू की तरफ से और दूसरी वाली जो है वो आपको वापस कर दी जाएगी, इंक्लूडिंग द रजिस्ट्रेशन फी. जो रजिस्ट्रेशन फीस होगी उसको भी साथ में वापस कर दिया जाएगा, यानी कि आपकी दो बार अगर फीस कट गई है उनमें से एक बार को जो है वो वापस कर दिया जाएगा और एक बार की ही रखी जाएगी। अगर ऐसा होता है payment by the student for more than one non permissible program in the same session, अगर ऐसा होता है कि आपके से दो, आ, प्रोग्राम के पैसे जो है वो कट जाते हैं जो कि आपके उसमें अप्लाई नहीं है, तो तब उस केस में भी एक प्रोग्राम जो होगा उसकी जो आप चाहते होंगे उसकी फीस जो है वो रखी जाएगी और दूसरे की जो आप नहीं चाहते होंगे या जिसको आप रिटर्न करवाना चाहते हैं, आ, तो उसकी फीस जो है वो वापस आपको दे दी जाएगी आपके बैंक अकाउंट में जहां पर से कटी होगी। उसके बाद है rejection cancellation of admission form. अगर आपका एडमिशन और एडमिशन फॉर्म जो है वो कैंसिल हो जाता है किसी भी कारण से, चाहे आपका कोई क्राइटेरिया पूरा नहीं किया गया आपने आपके द्वारा उस कोर्स के उस कोर्स का, या फिर कोई भी दूसरा कारण हो, लेकिन आपका एडमिशन जो है वो कैंसिल हो जाता है, तो यूनिवर्सिटी के द्वारा, यहाँ पर एक चीज और लिखी हुई है, यूनिवर्सिटी के द्वारा अगर आपका एडमिशन कैंसिल हो जाता है तो आपको पूरा का पूरा पैसा जो है वो वापस मिल जाएगा after deduction of registration fee, लेकिन रजिस्ट्रेशन फी जो है वो वहां पर से काट दी जाएगी। आगे इसमें बताया गया है case where the university decide to withdraw the program due to any reason. अगर ऐसा होता है कि आपका कोर्स पहले अवेलेबल था लेकिन अब आपके एडमिशन लेने के बाद किसी भी कारण से इग्नू के अंदर अब, अब वो अवेलेबल नहीं है, तो उस केस में भी आपकी रजिस्ट्रेशन फीस समेत पूरी प्रोग्राम की फीस वापस कर दी जाएगी। आगे भी आपको जानकारी दी गई है, अगर ऐसा होता है कि स्टूडेंट ही चाहता है कि वो अपना एडमिशन कैंसिल करवा ले, काफी सारे स्टूडेंट होते हैं जो कि जिनको दिल्ली यूनिवर्सिटी में जाना होता है या किसी और यूनिवर्सिटी में जाना होता है, या फिर जी नाइन या फिर नीट मेडिकल एग्जाम का उन्होंने फॉर्म भरा हुआ होता है, लेकिन साथ साथ वो एक गारंटी के लिए इग्नू का फॉर्म भी भर देते हैं, इग्नू में भी एडमिशन करवा देते हैं कि ठीक है अगर इन जगह पे नहीं भी हुआ तो कम से कम इग्नू में तो हो ही जाएगा, इग्नू में एक गारंटी तो है कि एक जगह एडमिशन हो रखा है। तो अगर आपका ऐसा है कि आपने बाद में अपनी मर्जी से आप एडमिशन कैंसिल करवाना चाहते हैं तो उस केस में किस तरीके से फी रिफंड की जाएगी उसके बारे में जानकारी यहाँ पर दी गई है। अगर आपका एडमिशन कंफर्म होने से पहले ही आपका कैंसिल आप कर देते हैं तो आपको पूरी की पूरी फी जो है वो प्रोग्राम की वो वापस मिल जाएगी, लेकिन रजिस्ट्रेशन फी जो है वो नहीं मिलेगी। दूसरा है, अगर आपका ऐसा होता है कि एडमिशन जो है वो कंफर्म हो गया उसके बाद अगर आप चाहते हैं अपना एडमिशन कैंसिल करवाना तो पहले पंद्रह दिन में अगर आप कैंसिल करवाएंगे तो आपको पाँच सौ रुपए के डिडक्शन के साथ आपकी प्रोग्राम फी जो है वो वापस मिल जाएगी और रजिस्ट्रेशन फी जो है वो लेकिन रिफंड नहीं की जाएगी। अगर 90 डेज यानी कि 90 दिन के बाद आप करवाते हैं तो आपका रिफंड जो है वो एक हज़ार रुपए की आपकी फीस को काटा जाएगा और बाकी पैसा आपको वापस कर दिया जाएगा, लेकिन इसमें भी रजिस्ट्रेशन फी नहीं मिलेगी। अगर 90 दिन के बाद आप अपना एडमिशन कैंसिल करवा रहे हैं तो आपको रुपए वापस नहीं दिए जाएंगे। उसके बाद बताया गया है while counting the period the date on which request for cancellation of admission is received from the candidate shall be taken into account, यानी कि जो आपका टाइम पीरियड मापा जाएगा वो मापा जाएगा जिस दिन से आपने अपना इशू करवाने के लिए, अपना कैंसिल करवाने के लिए एडमिशन रिक्वेस्ट जो है वो इशू की थी, उस दिन से आपका जो है टाइम पीरियड मापा जाएगा। ठीक, the date on which the admission is confirmed shall be excluded while counting the period. जिस दिन आपका एडमिशन कंफर्म हुआ उसके उस दिन को एक्सक्लूड किया जाएगा। The refund will be reverted to the same debit card credit card, यानी कि जिसमें से आपको पैसे आपने दिए थे उसी डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड में आपके पैसे वापस आ जाएंगे। ठीक, आगे भी बताया गया है फी कैंसिलेशन ऑफ एडमिशन और refund of fee as the case may be candidate will make a written email request to the concern regional director for such cancellation and refund of fee. आपको क्या करना होगा, अपना एडमिशन फी या रिफंड ऑफ फीस चाहिए तो आपको रीजनल डायरेक्टर रजिस्ट्रार एसआरडी के पास ईमेल भेजना होगा या फिर रिटर्न रिक्वेस्ट भेजनी होगी कि मुझे पैसा जो है वो वापस चाहिए, अपना रिफंड चाहिए और मैंने एडमिशन कैंसिल करवा दिया है। ये जो गाइडलाइंस है जितनी भी वो जनवरी 2023 के एडमिशन साइकिल से ही लागू हो चुकी है, यानी कि जनवरी 2023 में भी अगर आप एडमिशन के ले रहे हैं तो इन्हीं गाइडलाइन के आधार पर आपके पैसे वापस किए जाएंगे। उसके बाद सेवेंटी नाइन्थ एकेडमिक काउंसिल जो की जो मीटिंग हुई थी उसमें ये एक बात बताई गई है कि आपसे डेवलपमेंट फी ली जाएगी टू हंड्रेड रुपीज सभी स्टूडेंट से जनवरी 2023 के एडमिशन साइकिल से, यानी कि जनवरी 2023 के एडमिशन साइकिल से अब आपको दो सौ रुपए की आपको डेवलपमेंट फीस भी सबमिट करनी होगी इग्नू में। तो ये जानकारी दी गई है फी रिफंड पॉलिसी के ऊपर, इस तरीके से आपकी फी रिफंड जो है वो की जाएगी, ये एक आपको क्राइटेरिया जो है वो पालन करना होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आप ये पीडीएफ खुद भी देखना चाहते हैं, खुद डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मेरे Telegram channel chauhan videos YT से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही।